Welcome to next exam. आज है 21 सितंबर 2022 और 21 सितंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बधिर सप्ताह कब से शुरू हुआ है? तो अभी 19 सितंबर से अंतर्राष्ट्रीय बधिर सप्ताह शुरू हुआ। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। सितंबर के आखिरी रविवार को खत्म होने वाले सप्ताह को हर साल अंतर्राष्ट्रीय बधिर सप्ताह के रूप में मनाया जाता है। इस बार सितंबर के आखिरी रविवार को जो 19 सितंबर से सप्ताह शुरू हुआ है ये खत्म हो रहा है, इसलिए 19 सितंबर से अंतर्राष्ट्रीय बधिर सप्ताह शुरू हुआ है। अब अंतर्राष्ट्रीय बधिर सप्ताह 19 सितंबर से शुरू हुआ, लेकिन हर साल अंतर्राष्ट्रीय बधिर दिवस सितंबर के आखिरी रविवार को मनाया जाता है। तो इस बार अंतर्राष्ट्रीय बधिर दिवस 25 सितंबर को मनाया जाएगा। तो इतना आप अंतर्राष्ट्रीय बधिर सप्ताह और अंतर्राष्ट्रीय बधिर दिवस के बारे में याद रखिए। अच्छा, अभी 18 सितंबर को विश्व बांस दिवस और अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस मनाया गया। 17 सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस और अंतर्राष्ट्रीय लाल पांडा दिवस मनाया गया। 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया गया। 15 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस, इंजीनियर्स डे और विश्व लिम्फोमा जागरूकता दिवस मनाया गया। 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया गया। 11 सितंबर को पैट्रियट डे और विनोबा भावे की जयंती मनाई गई। 11 सितंबर को ही राष्ट्रीय वन शहीद दिवस मनाया गया। 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस और विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस मनाया गया। 9 सितंबर को हिमालय दिवस और विश्व इलेक्ट्रिक व्हीकल दिवस मनाया गया। 8 सितंबर को विश्व भौतिक चिकित्सा दिवस, विश्व फिजियोथेरेपी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया गया। 7 सितंबर को ब्राजील का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। 7 सितंबर को ही नीले आसमान के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस मनाया गया।
पाँच सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया गया। तीन सितंबर को नेशनल स्काई स्क्रैपर डे और अंतर्राष्ट्रीय गिद्ध जागरूकता दिवस मनाया गया। और दो सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया गया। तो सितंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सेना प्रमुख मनोज पांडे ने कारगिल इंटरनेशनल मैराथन का उद्घाटन कहाँ किया है? तो हमारे सेना प्रमुख हैं मनोज पांडे, इन्होंने अभी कारगिल इंटरनेशनल मैराथन का उद्घाटन लद्दाख में किया है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब लद्दाख, तो मैप में देखिए, ये है लद्दाख। लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? आर के माथुर। और अभी छब्बीसवीं सिंधु दर्शन यात्रा लद्दाख के लेह में शुरू हुई। सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित करने के लिए भारत के पहले सामुदायिक संग्रहालय का उद्घाटन अभी लेह में हुआ। भारत का पहला चलता फिरता सिनेमाघर यानी कि रोविंग सिनेमा हॉल लेह में स्थापित किया गया। स्पुतिक गुस्टर फेस्टिवल 2022 लद्दाख में हुआ और हेमिस नेशनल पार्क भी लद्दाख में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ के उपराज्यपाल ने कम्युनिटी पुलिसिंग पहल बी केयर शुरू की है? तो दिल्ली के उपराज्यपाल हैं बी के सक्सेना, इन्होंने अभी कम्युनिटी पुलिसिंग पहल बी केयर की शुरुआत की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, दिल्ली, तो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर कौन है? अरविंद केजरीवाल। अभी एशियन वस्त्र सम्मेलन का नौवां संस्करण नई दिल्ली में आयोजित हुआ। अरविंद केजरीवाल ने make India number one mission शुरू किया है। स्वर सम्राट फेस्टिवल का दसवां संस्करण नई दिल्ली में शुरू हुआ। दिल्ली सरकार ने मिशन कुशल कर्मी शुरू किया है। पर्यावरण मंत्रालय नई दिल्ली में हरियाली महोत्सव आयोजित करेगा और देश के पहले पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन का उद्घाटन नई दिल्ली में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एडोब ने फिग्मा डिजाइन प्लेटफॉर्म का कितने मिलियन डॉलर में अधिग्रहण किया है? तो एक डिजाइन का सॉफ्टवेयर है फिग्मा, इसका अधिग्रहण अभी एडोब ने किया और कितने में किया है? 20 मिलियन डॉलर में। कितना? 20 मिलियन डॉलर। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, एडोब, एडोब की स्थापना कब हुई? 1982 में। एडोब का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? कैलिफोर्निया में। और एडोब के सीईओ कौन है? शांतनु नारायण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ आम लोगों की शिकायतों के लिए सीएम द हैसी पोर्टल का शुभारंभ हुआ है? तो सीएम द हैसी पोर्टल, हिंदी में इसका मतलब है सीएम को सूचित करें। इस पोर्टल का शुभारंभ अभी मणिपुर के इम्फाल में हुआ है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब मणिपुर, तो ये है मैप में मणिपुर। मणिपुर की कैपिटल क्या है? इम्फाल। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर कौन है? एन बीरेन सिंह। और मणिपुर के गवर्नर कौन है? ला गणेशन। अच्छा, अभी खोंगजोंग दिवस 23 अप्रैल को मणिपुर में मनाया गया। पूर्वोत्तर का सबसे ऊँचा राष्ट्रीय ध्वज, जिसकी ऊंचाई 165 फीट है, मणिपुर के बिष्णुपुर जिले में फहराया गया। मणिपुर के मुख्यमंत्री ने कैच the rain campaign 2022 launch किया। लाई हरोबा त्योहार और संगई महोत्सव ये मणिपुर में मनाए जाते हैं। अच्छा, मीराबाई चानू को मणिपुर का एएसपी अपॉइंट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ग्लोबल क्लीन एनर्जी फोरम का प्रतिनिधित्व कौन करेंगे? तो ग्लोबल क्लीन एनर्जी फोरम, इसका प्रतिनिधित्व करेंगे हमारे केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अडानी ग्रीन ने किस राज्य में 325 मेगावाट की पवन ऊर्जा परियोजना शुरू की है? तो अभी अडानी ग्रीन ने मध्य प्रदेश में 325 मेगावाट की पवन ऊर्जा परियोजना शुरू की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब मध्य प्रदेश, तो ये है मैप में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल। और भोपाल में है भोजताल। मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर है शिवराज सिंह चौहान और मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? मंगू भाई सी पटेल। अभी मध्य प्रदेश का मंडला पहला आदिवासी कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला बना है। मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना ये मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू की। विश्व का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र मध्य प्रदेश में बनाया जाएगा। अमर शहीद चंद्रशेखर की भव्य प्रतिमा मध्य प्रदेश के भोपाल में स्थापित की जाएगी। हमारे पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भोपाल में आरोग्य मंथन कार्यक्रम का उद्घाटन किया। अच्छा, मध्य प्रदेश में कान्हा नेशनल पार्क है, बांधवगढ़ नेशनल पार्क है, माधव नेशनल पार्क है, संजय पन्ना और सतपुड़ा नेशनल पार्क है। इतना आप मध्य प्रदेश के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जम्मू कश्मीर में कहाँ पहला मल्टीप्लेक्स खुला है? तो जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में लगभग तीन दशक के बाद, तीन दशक यानी कि तेईस साल के बाद पहला मल्टीप्लेक्स खुला है? तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में लगभग तीन दशक के बाद पहला मल्टीप्लेक्स खुला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बांग्लादेश के किस क्रिकेटर ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो बांग्लादेश के क्रिकेटर हैं रूबल हुसैन, इन्होंने अभी टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब बांग्लादेश, तो ये है मैप में बांग्लादेश। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। बांग्लादेश की करेंसी क्या है? टका। बांग्लादेश की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना। और बांग्लादेश की प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? अब्दुल्ला हामिद। अभी वनडे में 8000 रन बनाने वाले पहले बांग्लादेशी बल्लेबाज बने हैं तमीम इकबाल। वसीफा नाजरीन ये केटू फतेह करने वाली बांग्लादेश की पहली महिला बनी है। बांग्लादेश के खिलाड़ी हैं तमीम इकबाल, इन्होंने अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। बांग्लादेश ने मुस्तफिजुर रहमान को भारत में अपना उच्चायुक्त अपॉइंट किया है। अच्छा, इंडिया और बांग्लादेश के बीच कौन-कौन सी एक्सप्रेस ट्रेनें चल रही हैं? मैत्री एक्सप्रेस, मिताली एक्सप्रेस और बंधन एक्सप्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस शहर को पहली एससीओ पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित किया गया? तो अभी उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर को पहली एससीओ पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फास्ट ट्रैक न्यायालयों में लंबित मामलों के मामले में कौन राज्य शीर्ष पर रहा है? तो फास्ट ट्रैक न्यायालयों में लंबित मुकदमों के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, यानी कि फास्ट ट्रैक कोर्ट में सबसे ज्यादा लंबित मुकदमे उत्तर प्रदेश में है। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। अच्छा, उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलाश और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी भारत का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क लखनऊ में बनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने अवैध शराब और नशीली दवाओं के व्यापार के लिए एंटी नारकोटिक्स फोर्स का गठन किया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने पंचामृत योजना शुरू की है। वाराणसी में अखिल भारतीय शिक्षा समागम का उद्घाटन हुआ। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने उत्तर प्रदेश सरकार के साथ समझौता किया है और उत्तर प्रदेश सरकार ने हर परिवार के लिए फैमिली कार्ड जारी करने की घोषणा की है। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भूतपूर्व सैनिक कल्याण विभाग के सचिव कौन बने हैं? तो भूतपूर्व सैनिक कल्याण विभाग के सचिव बने हैं आईएएस अधिकारी विजय कुमार। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। विजय कुमार, ये 1990 बैच के पंजाब कैडर के आईएएस अधिकारी हैं और यही अब भूतपूर्व सैनिक कल्याण विभाग के सचिव बने हैं। अच्छा अभी दूसरी बार भारत के अटॉर्नी जनरल बनेंगे मुकुल रोहतगी। वरिष्ठ राजनयिक प्रकाश चंद्र को इरिट्रिया में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया। नागेश सिंह को थाईलैंड में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया। विक्रम दुरई स्वामी ये यूके में भारत के उच्चायुक्त नियुक्त हुए हैं और क्रेडिट सुइस के नए सीएफओ बने हैं दीक्षित जोशी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चीन को पछाड़कर कौन सा देश श्रीलंका के सबसे बड़े ऋणदाता के रूप में उभरा है? तो अभी चीन को पछाड़कर श्रीलंका को ऋण देने के मामले में भारत टॉप पर पहुँचा है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अभी पिछले चार महीने से श्रीलंका को ऋण देने के मामले में चाइना टॉप पर था, लेकिन इंडिया ने पिछले चार महीने में श्रीलंका को नौ सौ अड़सठ मिलियन डॉलर का ऋण देकर इसे पीछे कर दिया है। तो अब श्रीलंका को ऋण देने के मामले में इंडिया नंबर वन पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में विनाशकारी भूकंप की याद में आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस मनाया गया? तो सिक्किम में अभी 18 सितंबर को आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस मनाया गया। एक्चुअल में 18 सितंबर 2011 में सिक्किम में विनाशकारी भूकंप आया था। इसी भूकंप की याद में 18 सितंबर को सिक्किम में आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब सिक्किम तो ये है मैप में सिक्किम। सिक्किम की कैपिटल क्या है? गंगटोक। सिक्किम के चीफ मिनिस्टर कौन है? प्रेम सिंह तमांग। और सिक्किम के गवर्नर कौन है? गंगा प्रसाद। अभी सिक्किम सरकार ने अम्मा और बहनी योजना की पहल की। सिक्किम के पूर्व मुख्यमंत्री बेबी गुरंग का निधन हुआ है और 16 मई को सिक्किम स्थापना दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह किस देश की तीन दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर गए हैं? तो हमारे रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, ये अभी मिस्र की तीन दिवसीय यात्रा पर गए हैं। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब मिस्र यानी कि इजिप्ट, तो ये है मैप में इजिप्ट। इजिप्ट की कैपिटल क्या है? काहिरा। इजिप्ट की करेंसी क्या है? इजिप्टियन पाउंड। और इजिप्ट के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? अब्देल फतेह अल सिसी। कौन है? अब्देल फतेह अल सिसी। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में संपत्ति पंजीकरण को डिजिटाइज करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो अभी महाराष्ट्र संपत्ति पंजीकरण को डिजिटाइज करने वाला पहला राज्य बना, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में डूरंड कप का 131वां संस्करण किसने जीता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं, उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.